आज का जो हमारा स्मार्टफोन मार्केट है, हम कोई भी फ़ोन खरीदने जाते हैं तो हमें मिलता है hybrid SIM slot. Hybrid SIM slot में हम या तो दो सिम लगा सकते हैं या तो एक सिम में और एक एस डी कार्ड। तो आजकल आपको पता है सारी कंपनीज ऐसा कर रही है, भले कोई भी फ़ोन हो, कौन से भी प्राइस रेंज का हो, सारे फ़ोन्स में आपको ज़्यादा करके hybrid sim slot देखने को मिलता है। अब मैं जो ये ऑडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ असस के मैक्स प्रो एम वन से कर रहा हूँ, तो मैक्स प्रो एम वन में आपको डेडिकेटेड एस डी स्लॉट देखने को मिल जाता है। अब यार कंपनीज का कुछ तो फायदा है कि क्यों वो hybrid sim slot लेती है। आपको मैं इस वीडियो में बताऊंगा कि क्यों कंपनीज दे रही हैं हमें इधर hybrid sim slot. अब जो चीज़ आपको कोई ऑफर कर रहा है, कुछ ना कुछ तो सामने वाले कंपनी का फायदा होता है, इसके लिए वो कंपनीज हमें ऑफर कर रही हैं। चलिए डायरेक्टली रीजंस के बारे में इधर बात करते हैं। अगर सबसे पहले रीजन की बात करूं, अगर कंपनी hybrid sim slot देती है तो उसका मेकिंग कॉस्ट बच जाता है। अगर वो कंपनी रिमूवेबल बैटरी देके उधर दो सिम्स हम लगा रहे हैं और डेडिकेटेड एस डी स्लॉट भी लगा रहे हैं, तो ऑब्वियसली अगर हाइब्रिड देगा तो कंपनीज का इधर बहुत मेकिंग कॉस्ट बच रहा है। आप बोलोगे एक फोन में लगाने से क्या होता है, क्योंकि कंपनी इधर करती है दो से तीन लाख यूनिट्स को मैन्युफैक्चर करती है, और सोचो hybrid sim slot देती है तो कितना कॉस्ट बच रहा होगा कंपनी का। दूसरे रीजन की बात करूं तो hybrid sim slot देने से सबसे पहले तो इस फोन का स्पेस बच जाता है। इससे होगा क्या, कंपनी चाहे तो उसको ज़्यादा रैम दे सकती है, ज़्यादा बैटरी दे सकती है, ओवरऑल अच्छे कैमरास भी दे सकती है, अच्छा डिज़ाइन और स्लिमेस्ट डिज़ाइन देखने को मिले हमारे फोन्स में। थर्ड रीजन की बात करूं, आपने अगर यूट्यूब पे कुछ वीडियोस देखे होंगे, कोई कोई यूट्यूबर्स बोलते हैं कि एस डी कार्ड आपको लगाना नहीं चाहिए, जो कि सही बात है, क्योंकि जो हमारी इंटरनल मेमोरी रहती है और एक्सटर्नल मेमोरी रहती है, ऑब्वियसली इंटरनल मेमोरी जो होती है वो बहुत फास्टर होती है और जो एक्सटर्नल मेमोरी जो कि ये एस डी कार्ड है वो इतना फास्टर नहीं होता है। और जब आप अपने फ़ोन में एस डी कार्ड लगाते हो तो थोड़ी बहुत परफॉर्मेंस कम हो जाती है। तो इसके लिए कंपनीज क्या चाहती हैं कि आप hybrid sim slot में या तो एक सिम या तो एक एस डी कार्ड लगाओ। आजकल लोगों को दो दो सिम चाहिए रहते हैं, तो इसके लिए कंपनी चाहती है कि आप एस डी कार्ड यूज़ नहीं करो। चौथे रीजन की बात करूं तो कंपनी चाहती है, आजकल आपको पता है कि जो फोन लॉन्च होता है तीन तीन चार चार वेरिएंट्स में लॉन्च होता है। Redmi Note five Pro की बात करूं चार जी बी में हुआ, छः जी बी में हुआ, तो कंपनीज क्या चाहती है कि आप चौंसठ जी बी के जगह पे एक सौ अट्ठाईस खरीदो, क्योंकि hybrid sim slot से एक तो बंदा सोचेगा हाँ भाई मैं इससे ज़्यादा पैसा भरा के डुअल सिम भी लेता हूँ और ज़्यादा स्टोरेज लेता हूँ, एस डी कार्ड खरीदने की भी जरूरत नहीं। इसके लिए hybrid sim slot देती है, जिससे ऑब्वियसली कंपनी को होगा फायदा। मैं अगर अपनी बात करूं तो hybrid sim slot एक इजी है, इधर से निकाला, सिम ट्रे निकाला, डायरेक्ट डाला। तो आज आपने समझा कि क्यों कंपनी ज़्यादा hybrid sim slot देती है अपने फ़ोन्स में। आशा करता हूं कि मेरे समझाने का तरीका आपको पसंद आया होगा, और कुछ अगर आपको डाउट्स हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो, आप अपने ओपिनियन शेयर कर सकते हो कमेंट सेक्शन में। आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। इंस्टाग्राम पेज को फॉलो करो, Android Rush को फॉलो करो, और दोस्तों मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में।